कि बेहाल खानी लेकर हाजिर हूँ मैं संतोष कंगबार। बेहार के कई जिलों में नदियों का जल इस्तर घटने के बाद भी लोगों को राहत मिलती नहीं दिख रही है। बाल के बाद कटाओं से लोग देश्वत में हैं, हालात का अंदाजा इसी बाद से लगा सकते हैं कि लोग अपने हाथों से अपना आश्याना उजाल रहे हैं। कोसी समेथ कई नदियों का पानी भले ही घट रहा हो, लेकिन बिहार के लोगों की परिशानी कम नहीं हो रही। की तरह बह गए हैं, बच गया है तो बस घरों की निशानी और बेहसाब परिशानी। अब मजबूरन लोग बांद पर शरण लेने को मजबूर हैं, लेकिन बेहाल करती बाड की ये तस्वीरे सुपॉल तक ही सीमित नहीं हैं। अब इनको देखिए। ये है किशन गंज के कोल भिट्टा गाउं के निरुलहक। बड़ी हसरत के साथ पक्का मकान बनाया था, सोचकर की परिवार के साथ सुपून की जिन्दगी जियेंगे, लेकिन आज अपने ही हाथों से अपने आश्याने को उजालने को मजबूर हैं, नहीं तो उकनाई नदी घर के साथ सब कुछ बहा कर ले जाएगी, जैसे गाउं क बाकी लोगों के घरों के साथ हुआ है। हालात पर रोएं या फिर अपनी किस्मत पर। अब एक तस्वीर मोतिहारी की भी देख लीजिये। जो अपने चपल को बचाने चला था, ये कोई एक साल की कहानी नहीं है, बिहार के एक बड़े इलाके में हर साल कुछ ऐसा ही होता है। काश की समस्या का कोई स्थाई समाधान निकल पाता। ब्यूरो रिपोर्ट नियूज एट्री पानी तो घट रहा है, लेकिन जो पानी का बाहब है वो बहुत तेज है। अरारिया से भी इस्तिती कोई अलग नहीं है, परमान नदी खत्रे के निशान के ऊपर से बह रही है। शहरी इलाकों में भी पानी पहुँच चुका है, सीतामडी, शिभर, चार जगह पर तटबंद टूट चुके हैं और ऐसे में इस्तिती और भयाभय होती चली जा रही है। विलसंड और रुनी सैदपूर बाड की चपेड में आ चुके हैं, मुख और सड़क पर बाड का पानी लगातार बह रहा हैं और तेजबाहों के साथ बह रहा हैं, ऐसे में लोगों की परिशानिया हैं वो लगातार बढ़ती जा रही है, प्रशासन से लगातार मदद की दाबर नहीं है, कुथा रधी का पानी घुष चुका है, घरों में घुष चुका है, 20 से अधिक गाउं में आना जाना बंद हो चुका है, और ऐसे में लोग परिशान हैं, मदद की गौहर लगा रहा हैं, प्रशासन की ओर टक्टकी लगा कर देख रहें, कोई उने इस सुपॉल की अगर बात करें तो सुपॉल की स्तितीवी इन जो बाकि के अलाके हैं उनसे जुदा नहीं है कोसी का जो जल इस तरह वो लगतार गिरा है उसके बाब अचूद गाउं में जो पानी है उसकी धार बहुत तेज है लगातार हम तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं फसले चौपट हो चुकी है हरे बरे खेट जो थे उनको नुकसान हो चुका है फसले धान की फसल खास कर वो पूरी तरह से पानी में जलमगन हो चुकी है लोग घर से बिस्थापित हो रहे हैं अपने आश्याने को खुद से तोल रहे हैं और इधर से उधर जाने को मजबूर है उचे स्थानों पर जाने को मजबूर है घर चोड़ने को मजबूर है मुझफरपुर की अगर बात करें तो वहां भी इस्तिती जुदा नहीं है वागमती नद पूनिया में महानन्दा, कनकई और कोसी तीन नदियां बहती है और तीनों ही की तीनों नदियां उफान पर है इस्टेट हाईवे 99 का टायवर्चन तूट चुका है और ऐसे में लोग परिशान हो रहे हैं पानी जो है वो घरों में घुस रहा है गाओं में घुस रहा है त्राहिमाम त्राहिमाम यहां भी सुनाई दे रहा है गोपाल गंश की अगर बात करें तो मंगलपुर पुल के पास गाइड बांध जो था वो ध्वस्त हो चुका इसने लोगों की परिशानी बढ़ा दी है करें तो दरवंगा में भी इस्तिती कुछ ऐसी ही है किरतपुर में कोशी का बांध तूट चुका है और कोशी का जो बांध है उसके तूटने से घर और मकान पानी में समा चुके हैं लोग यहां भी मदद की गौहार लगा रहे हैं और प्रशासन से उम्मीद कर रहे हैं कि उन तक मदद जल्द से जल्द पहुचाई जा सके पूर्वी चंपरन के सुगाली प्रखंड में सिक रहना नदी के दवाव के कारण उत्री सुगाव पंचायत के डोंगी गाउं में रिंग बांध तूट गया पानी के दवाव के कारण लगपक 30 फिट रिंग बांध था उप成 सवी क्यालाएं पानी के पैलने से 1000 हेक्टेयर की फऽसल को नुक्सान होने कालमान है, वहीं सैकलो घरों के लो जो जो सैकलो घर है उससे लोग इधर से उधर जाने को मचबूर हो रहे हैं, यानि पलायन करने को मचबूर हो इसलिक बांध को तूटने से परिशानी उनकी बढ़ गई अब दर्वंगा से बड़ी ख़बर आ रही है जहां किरतपुर में कोसी बांध का पश्मी तडवंद तूट गया है जिससे इलाके में अफरा तफ्री का महौल पैदा हो गया है कई घरों का और दुकानों को बाढ़ के पानी ने निगल लिया है वहीं स्थानिये लोगों का कहना है कि फ्रशासन की ओर से अभी तक उन्हें कोई मदद नहीं दी गई है कि बाढ़ का कहर अब दिखने लगा है हम आपको दिखा रहे हैं जीरो ग्राउंड जीरो से आप देखिए यह जो इलाका है किरतपूर परखंड का जो है भूबोल गाउं है और भूबोल गाउं में जो कटा हुआ है कोसी नदी एक तरह से कहें तो अपनी धारा को बदल लिया है जो नदी है वो नदी कटाव करते हुए पस्सिम की ओर जो है बहने लगा है और यह विक्राल रूप है और आप सामने देख सकते हैं कि जो पूल आपको दिख रहा होगा उस पर भी लगातार पानी का प्रेसर है अईसे में पूल भी बहुत देर तक इस प्रेसर को नहीं जेल पाएगा यहां कुछ लोग हम जान लेते हैं बवाई कौन सा जगा क्या इस्तिति है यहां पर बान टूटे के बहुत गरबर शितितिति है पानी तो बहुत पानी था ना तो बहुत फूल पानी था जब बान टूटा तो किसी का समनले का मुवी नहीं मौका मिला सबको दाना पानी सबको घरे मरो गिया किस निकाल नहीं पाया इतना तेज बान टूटा सबको घरे घरे का एक पानी बर गिया इस्तिती भयाबा है और आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे जो गाउं दिख रहा है पूरी तरह से पानी से घिरा हुआ है परसासन को वहाँ पहुंचना चाहिए और वहाँ फसे हुए लोगों को निकालना चाहिए और उन्हें जो जरुवत है उसकी फरपाई होनी चाहिए व इसमें दुरघटना की आशंका बढ़ गई है आलमगंश के गाए घाट से लेकर माल सलामी के दमराही घाट तक कई जगाहों पर बाल का पानी चड़ गया है घाटों की इस्तिती खतरनाक हो जाने के बाप्चूद बच्चे गंगा में इसनान करते नजर आ रहे हैं कि अधर दूबिसे लगतारें तिन दिन से बढ़ रहा है पानी लगफ़गे दो फीट हायट बर गया है हम दोंको भी हाले इस सीरी को जोधा कि अधर लोग परसों से पानी बढ़ना चालो हो जया आप बढ़ रहा है बहुत रप्ता से पर रहा है हम लोग लुग लादिटा पर बाद को लेकर जल संसादन मंत्री विजद शौधी का बड़ा बयान सामने आया विजद चौधरी ने कहा कि पानी इतना आया है कि पिछला सारा रिकॉर्ड तूड गया कोशी और गंडक ने पिछला सारा रिकॉर्ड तोड दिया इस साल के अनुबब के आधार पर तटवंद और कैसे मजबूत हो नेशनल शिल्ट मैनेश्मेंट की मांग बिहार से की गई थी केंदर सरकार इस पर काम कर रही है बिहार में सुजहाव मांगा गया है उम्मीद है कि केंदर सरकार से हमें मदद मिलीगी और वह उसको समेदन स्पीरता से देखा रहे हैं। अब हम उसमें और ज्यादा उसको पुखते हैं। इस साल के अलभब को भी उसमें सामीक करेंगे। कि इस साल के अलभब के अधाल पर भी हम अपने तटमंदों को और मजबूत ऐसे बनाएं। क्योंकि अब जन्स्राव बढ़ा है लगातार हमने कुने माझती है कि एक नैशनल सिल्ट मैनिजमेंट पॉलिस है। पननी चाहिए राज़्टिय की गास प्रबद्ध है निती जिसमें भी केद्र सरकार काम कर रही है। और बहार में आई बाड़ पर उप मुखमंत्री विज़ा सिनहा ने कहा कि सरकार सजग है पददकारी को जगह जगह तैनात कर दिया क्या है। सरकार आबदा पीड़तों के लिए लगतार काम कर रही है और जानमाल का नुकसान नहीं होने दिया चाहिए। उन्होंने दाबा किया केंद्र और राज्य सरकार मिलकर लोगों को रहत पहुचा रही है। साथी बार के स्थाई समधान के लिए भी प्यास व्यारी है। और बहार में बार की भीश्वर तबाही के बीच NDRF और HDRF की टीम सुदूर इलाकों में पहुच गई है। बड़ी संख्या में लोगों को सुरक्षित ट्रेकानों पर पहुचाये जा रहा है। बाल पीलितों के अलाबा उनके पश्यों और सामानों को भी HDRF की टीम लोगों की मदद से सुरक्षित इस्थानों पर पहुचाने में जोटी है। बिश्का की वज़े से एक बार फिर से मुझपःपूर और सीतामरी के लोग तबाह हो गये हैं। यह बार का पानी सी राके में कप पहुचा राप से आया या सुबह से आया आठ बजे के आज पर समय आप लोगों को समय से इंफॉर्मेशन मिल गया था। गौरी शंकर रहा हैं बता रहे हैं और देखें तस्वीर थोड़ी कितनी भयावा तस्वीर है यह बार की विविशका ने किस कदर लोगों को तवाह किया है इसका अंदाजा आप तस्वीरों को देखकर बखो भी समझ सकते हैं और लोग जो है वो लगातार रेस्क्यू कर न योग दें तो कि आपकी सुरक्षा ही इनका मेन परपस है और इसी कारण यह आपके घरों तक पहुंचे हैं कैमरापरसन मनीच उनिदा के साथ संजे कुमार न्यूज एटिन मुझा फ़र पूर और सुपॉल में बाढ़ में फसे लोगों के लिए पुल निर्माल एजनसी द काला जा रहा है एक तरफ विहार का एक बड़ा इलाका बाढ़ से बेहाल है दूसरी और बाढ़ पर जमकर सियासत शुरू हो गई है आरजवेडी नेता रोडी आश्वारे ने राज्यस सरकार पर सवाल किया तो एंडिये नेताओं ने पूछ लिया कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदब कहां है एक तरफ बिहार के लोग बाढ़ से बेहाल है और दूसरी और तेजस्वी आदब दुबई में सेर सपाटा कर रही है काम तो कुछ करना नहीं है तो वो तो राभूल गांधी के तरह पार्ट टाइम पॉलिटीशियन है और पूरी बारत सरकार राजसरकार जगी भी है बिहार में उपनाई नदियों का पानी अब भटने लगा है लेकिन राजनेती की चाल तेज होती जा रही है विधानसबा चुनाओं के बाद पहली बार सिंगापूर से लोटी लालू प्रसाद की बेटी रोणी अचारे ने बार पर सरकार से सवाल क्या पूछा विहार की सियासत लह गई ये कभी सिंगापूर से कभी पटना से इनके भाई कहा है नेता प्रतिपक्च कहा है बताएं अरे जीमेबारी निभाव सोने के चम्मस लेकर जन्म लेने वाले लोग एक के बाद एक कई एंडिये नेताओं ने आरजेडी पर ताबर तोड हमले किये और सवाल पूछा कि तेजस्वी आदव कहा है एंडिये नेताओं ने कहा कि जब जब बिहार के लोग किसी मुश्किल में होते हैं तेजस्वी आदव लापता हो जाते हैं जैसे अभी विदे बाड के धार में तेज हुई सियासी पादी में जन सुराज के पुशान किशोर ने हाथ धोने की कोशिश की वो तो इंडिरियरों और विरोक्रेट्स के कमाई के लिए खुद किया हुआ बाड पर तेज हुई सियासत के बीच विहार के डिप्टियो सीम समराच चौधरी ने केद्रिय जल्द शक्ति मंत्री से मुलाकात की और पत्र लिखकर इस समस्या के थाई समाधान के लिए कोशी शित्र में बड़ा बराज बनाने की मांग की समराच चौधरी ने इस दोरान आरजोडी अधिक्ष लालू प्रसाद पर निशाना साधा और उनकी बेटी रोणी अचार्य को तब और अब में फर्क का आईना दिखाया फिलाल बिहार का बड़ा इलाका बार से बिहाल है नेता लोग नेता अगिरी करने में लगे हैं न्यूज 18 के लिए दिली से अमितेशो सिंग और पटना से धर्मंदर कुमार के साथ ब्योरो रिपोर्ट और किशन गंज जिले में कनकई रतुआ नदी के जलिस्तर में कमी हुई है इससे बाड का पानी तो घट रहा है लेकिन कटाओ काफी तेजी से हो रहा है तेज कटाओ की बज़े से बाहदुर गंज प्रकंड के लौचा पंचायत के कोल भिटा गाउं में दर्शनों कच्छे पक्के मकान नदी में समा गए अभी पक्के मकानों के लोग अपने हातों से तोड़ रहे हैं साथी घर के सामान को सुरक्षित निकालने में जुटे हैं लोगों का आरोप है कि चुनाव के समय निता वोट लेने के लिए दौड पड़ते हैं लेकिन आपदा की घड़ी में कोई उन्हें देखने वाला नहीं है यह तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं बाहदुर गंज की यह तस्वीरे जहां लोग अपने घर को खुद से तोड़ रहे हैं बज़े कि जैसे ही बाल का पानी उनके घर के नजदीक आया और यह खत्रा मड़ाने लगा कि उनका घर इस नदी में बहे सकता है ऐसे में लोग अपने घर को तोड़ने को मजबूर है जिस आश्याने को अपने हातों से इन लोगों ने सजाया था अब उस पर ही हतोड़ा चला रहे हैं तो इस पुलिटन में फ्लाल तना ही आप देखते रहे हैं न्यूज 13 बिहार जार करते हैं